Last episode में देखे थे सीओल कैप्टन की सच्चाई जान लेता है कि उसने ही मिनसू को मारा है और उसका पर्दाफाश करने के लिए सियोल और के दोनों हाथ मिला लेते हैं। फिर के उसको याद दिलाता है दो महीने पहले का, जहां सियोल कमिश्नर के नेफ्यू के साथ दो पैक लगाए झूम रहा होता है। तभी उसको एक कॉल आता है, मिनसू को किसी और ने मारा है, मेरे पास सबूत भी है। बट सियोल नशे के धुत में कुछ नहीं समझता। के भी लाइक अगर पहले सुन के कैप्टन को पकड़ लेते तो आज इतना कुछ नहीं होता। सियोल बोलता ठीक है, गलती सुधारते हैं। फिर दोनों सेंगो के घर जाते हैं जिसने मिनसू को मारा था, कि शायद उसके घर में से कुछ मिल जाए जिससे पता चल जाएगा कि सियोल को किसने फ़ोन किया था। अब सेयल ने के को तो टीम में शामिल कर लिया, बट के कोई काम का नहीं निकला। सारा काम बेचारा खुद ही कर रहा था। और फिर उसे हॉस्पिटल का पेपर मिलता है तो हॉस्पिटल में जाके पूछते हैं, वो बोलती है कि पेशेंट नहीं है यहाँ, बट वोजिन उसको लाया था। दोनों में अच्छी दोस्ती लग रही थी। वोजिन जब भी गायब होता था तो सेंगो उसे लाता था। वो जंकयार्ड में कहीं होगा। फिर दोनों उधर जाके ढूंढते हैं, बट अंदर जाने से डरते हैं कि अगर अंदर जाके ढूंढेंगे तो हो सकता है कि टॉम के आदमी लोग उसे पहचान ले और ये सब कैप्टन को पता चल जाए। फिर के के आइडिया की वजह से सियोल एक नशेरे से अपना कपड़ा बदलता है। बेचारा वो नहीं करना चाहता था, तो के बोलता ठीक है तो कपड़े मैं पहनता हूँ। सियोल खुशी खुशी देता है, फिर बोलता है हम दोनों एक ही है ना, तो, तो आखिर में मुझे ही पहनना पड़ेगा ना। के बोलता है अब समझे हो। वहाँ लॉयर नाम जाके हेगम से मिलता है उसके केस लड़ने के लिए, बट उसकी मॉम उसे फ़ोन कर कर के हर छोटी बात पूछ रही थी। बेचारे को उससे फुर्सत मिले तब ना केस पे ध्यान दे। वहाँ जंकयार्ड में ड्रग भी स्मगलिंग हो रहा था। एक सियोल को देखता है जो कि बहुत नर्वस रहता है, तो उसको शक होता है, तो उसको बुला के उसका हाथ देखता है कि बहुत सारे इंजेक्शन का निशान है, तो समझ जाता है कि हाँ सही में ड्रग लेता है। सियोल कंफ्यूज रहता है कि ये कब हुआ, बट ये आइडिया भी के का रहता है, उसने ही सुई से हाथ में निशान किया था। फिर दोनों वोजिन को ढूंढते हैं, तभी कुछ लोग आके उसे मारते हैं और ड्रग पैसा ले लेते हैं उससे। फिर सियोल को देख के उन लोगों को शक होता है कि कहीं पुलिस वाला तो नहीं, तो उसे ड्रग का इंजेक्शन देते हैं और बोलते शर्ट लगा के देखो। सियोल डर के के को बोलते मदद करो, तुम बोले थे ना साथ दोगे, बट के हिलता नहीं है। वो लोग देखते हैं कि सोयल पगला गया है, किसी और से बात कर रहा है, तो समझ जाते हैं कि सही में नशे में है, तो चले जाते हैं। के बोलता देखा बचा लिया ना। फिर वो लोगों को होजिन मिल जाता है, तो उसे लेके वो लोग जाते रहते हैं। तभी वो लोग वापस आते हैं क्योंकि इस बार शक नहीं यकीन हो जाता है कि ये पुलिस वाला है। फिर के वो लोग से लड़ता है और वोजिन को लेके जाता है। बेचारा डॉक्टर जब भी रात में घर जाने वाला रहता है तभी सियोल टपक जाता है। आज भी वैसा ही हुआ। सियोल वोजिन को पूरा बताता है कि तुमने कॉल किए थे क्या, सेंगो ने नहीं मारा है ना किसी को, वो बचाया है ना तुमको, उसका एहसानमंद बनो और सच बता दो।
फिर ये सब सुन के वो चिल्लाता है कि मैंने संघ को मारा हूँ, वो पुलिस वालों को कैप्टन के बारे में बताने वाला था, इसलिए मैंने उसे मार दिया। फिर ज़्यादा ड्रग लेने के कारण इतनी खुजली करता है कि खून निकाल देता है। डॉक्टर उसे बेहोश करके शांत करता है और बोलता है कि ड्रग लेना नहीं छोड़ा तो मर जाएगा, इसलिए आराम करने दो उसे और मुझे भी। सियोल उसे वहाँ छोड़ के चला जाता है। यहाँ किंग्सू और जेसन दोनों काम करते रहते हैं। जेसन को अच्छा खाना खाते हुए देख किंग्सू के मुंह में नहीं आंख में पानी आ जाता है। उसकी भोली शक्ल देख के जेसन खाना एक्सचेंज कर देता है। दोनों होंगजू के बारे में ढूंढते हैं कि कहीं सबूत मिले उसने ही हेगम को ड्रग के लिए फंसाया है। वहाँ कैप्टन टॉम से स्टेटमेंट लेता है जो उसने ही बोला है उसको बोलने। फिर टॉम बताता है कि सियोल कल जंकयार्ड में आके एक आदमी को लेके गया। ये सुन के कैप्टन समझ जाता है कि मिनसू का केस पे काम कर रहा है। तो कमीना हेगम पे जेल में हमला करवाता है कुछ लड़कियों से। ये सुन के सेओल जाता है कैप्टन से बात करने और बोलता है हेगम तुम्हें बहुत मानती है, इसलिए ये सब मत करो। वो बोलता है कि मिनसू का केस क्यों खो दे फिर, अगर तुम एक कदम मेरी तरफ बढ़ोगे तो मैं भी वही करूँगा ना, इसलिए ध्यान से करो जो करोगे। सेओल उसे बोलता है कि हेगम पे अटैक किए हो मुझे डराने के लिए, मतलब मेरा शक सही है ना। फिर डॉक्टर को कॉल करके बोलता है कि जैसे ही वोजिन को होश आए मुझे बताना। वहाँ ये दोनों होंगजू के कार में ढूंढते हैं मेडल जो हेगम के घर से चोरी हुआ था। तभी एक चोर आके जेसन का वॉलेट ले जाता है। किंगसू उसके पीछे भाग के मेडल ले आता है और वो चोर को भी। अब साबित कर सकते हैं कि होंगजू ने ही हेगम को फंसाया है। जेसन उसे वॉलेट मांगता है बट नहीं मिलता तो किंगसू को चेक करता है। दोनों लड़ते रहते हैं बट यहाँ डॉगी वॉलेट लेके भाग जाता है। फिर सियोल जेल के बाहर हेगम का वेट करता है एंड के कुछ ज़्यादा ही नर्वस रहता है। सियोल बोलता है कितना भी कोशिश कर लो तुम दोनों कभी एक नहीं हो पाओगे क्योंकि वो मुझसे नफरत करती है। तभी हेगम एक बैग लेके आती है। सियोल पूछता क्या है? फिर हेगम बताती कि जेल में जब थी तो तुम ही तो रोज लेटर भेज रहे थे। वो देख के सेल के को गाली देता रहता है जो झाड़ियों के पीछे छुप के शर्मा रहा होता है। फिर हेगम के इतने पूछने के बाद सेओल उसे सब बता देता है कि ये सब कैप्टन का काम है, बट उसको विश्वास नहीं होता। वहाँ वोजिन उठ के भाग जाता है और सेओल को कॉल करके बोलता है कि तुम्हें जिसने फ़ोन किया था उसके बारे में पता करके तुम्हें फ़ोन करूँगा, और अकेले ही चला जाता है उससे मिलने। और वो रहता है कैप्टन का चमचा चंगी, उसने ही सियोल को कॉल किया था। फिर सियोल जाके देखता है कि वो जिन मर गया है ज़्यादा ड्रग का डोज लेने की वजह से, बल्कि चंगी ने उसे जंगल में छोड़ के चला गया था एंड पीछे से एंड्रे आके उसे मार देता है क्योंकि मैरी बोली थी कि कैप्टन के हर आदमी पे नज़र रखने। फिर सियोल जाके चंगी से मिलता है क्योंकि वो जिन डॉक्टर के यहाँ से भागने के बाद दो लोग को कॉल किया था, एक सियोल को और दूसरा चंगी को। सियोल उसे पूछता है तुमने ही कॉल किए थे ना मुझे? वो बोलता है अब क्यों आए हो, जब कॉल किया तब तो सीरियसली नहीं लिए। वो बोलता है कि पछतावा की ज़िंदगी से थक गया हूँ, तुम नहीं थके क्या, इसलिए अपना फैसला खुद करो। वहाँ हेगम जाके कैप्टन से मिलती है और बोलती है कि पहले लगा मिनसू को दोयुगन और ड्रग डीलर वालों ने मारे हैं, बट जब दोयुगन को पकड़ लिए तो तुम डर के उस पर हमला करवाए ताकि वो तुम्हें ये भी बता दे कि ड्रग किधर है। जब ऐसा सोचती हूँ तो सारे सवाल का जवाब मिल जाता है, क्यों किए ये सब।
वो बोलता है कि इतना साल दिन रात मेहनत करके काम करो और मिलता क्या है। हाँ, हेगम बोलती है कि अगली बार आऊंगी तो अरेस्ट करके रहूंगी। वहाँ वो जिन मिनसू के बारे में सोचता है जो उसकी बहुत हेल्प करता था बुरे वक्त में, इसलिए सियोल को कॉल करके बोलता है कि पकड़ लोगे ना कैप्टन को अगर सबूत दूंगा तो, चलो मिलते हैं। फिर वो जाता है एंड उसका पीछे एंड्रियो करता है। फिर मैरी कैप्टन को कॉल करके बोलती है कि तुम पे भरोसा कैसे करूँ जबकि तुम्हारे आदमी ही गद्दार निकले। फिर उसको वीडियो भेजती है, वो देख के कैप्टन गाड़ी घुमा के जाता है एंड वहाँ हेगम के घर धोखे से गुंडे लोग घुस जाते हैं। एंड यहाँ कैप्टन से चंगी जाके मिलता है और उसे बोलता है कि सबूत दे दो, बट फिर दोनों पकड़म पकड़ाई खेलते हैं। कैप्टन गन दिखाता है तो वो डर के मोबाइल दे देता है जिसमें रिकॉर्डिंग होता है कि कैप्टन ने ही मिनसू को गिरा के मार दिया है। फिर वो गद्दारी के लिए उसे बहुत मारता है। तभी सियोल के के साथ आके कैप्टन को धोता है। कैप्टन इतना मार खाने के बाद बोलता है कि अगर जब तक हम पुलिस स्टेशन पहुंचेंगे तब तक तो हेगम मर जाएगी, इसलिए टाइम पास मत करो, जंकियार्ड जाके उसे बचा लो। वो जिन भी सियोल को मारता है और बोलता है कि अगर काम नहीं खत्म कर सकते तो, तो मुझे क्यों फंसाए। फिर मोबाइल भी तोड़ देता है जिसमें सबूत था। फिर सियोल जंकर जाके हेगम को उठाता है, तभी एक आदमी फ्रिज ट्रक बंद करके वो लोग को ले जाता है। फिर के और सियोल मिलके दरवाज़ा पटकते हैं कि कहीं खुल जाए। हेगम को जब होश आता है तो वो भी वो लोग की हेल्प करती है। फिर तीनों लात मार मार के दरवाज़ा खोल देते हैं एंड ये दोनों दरवाजे से लटक रहे होते हैं और यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है। शातिर कैप्टन को ये लोग कैसे पकड़ेंगे ये जानने के लिए नेक्स्ट एपिसोड ज़रूर देखें। बट रुको रुको, अगर वीडियो अच्छी हो तो शेयर करो अपने दोस्तों के साथ एंड लाइक एंड कमेंट भी ज़रूर करें।
नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.